ओके, हम लोग का जो टॉपिक है उसका नाम है AS 19। Okay, the name of the topic is AS 19। हम 4 फरवरी को पढ़ रहे हैं। जब तक बाकी के लोग नहीं आते हैं तब तक एक काम करो, तुम लिखना स्टार्ट कर दो, ठीक है। So you start writing. जब सब आ जाते हैं फिर हम समझेंगे क्या है। फर्स्ट पॉइंट, लीज होता क्या है? Simple language, non technical language, भाड़े पर लेना या भाड़े पर देना, whatever you say, non technical language. आप 2 मिनट लिखना स्टार्ट करो, फिर मैं समझाना स्टार्ट करता हूँ। सो लीज मीन्स क्या होता है? Transfer of right to use asset for a specified period. Obviously free में क्या? अबे फ्री में दुनिया में कुछ नहीं होता है। कंसिडरेशन वन टाइम पेमेंट हो सकता है, रेंटल या तो रेगुलर पेमेंट हो सकता है, सीरीज ऑफ कंसिडरेशन। मैंने समझाना स्टार्ट नहीं किया है, <coughs> मैं कुछ लिखा देता हूं, <coughs> तब तक बाकी के लोग आ जाएंगे। जो ओनर होता है उसे बोलते हैं लेसर। वो ओनर है, वो क्या करता है? भाड़े पर देता है। किसको? लेसी को, टेनेंट को। बेचता है नहीं, यूज करने देता है। राइट टू यूज असेट, ठीक है। सामने टेनेंट हमें क्या देगा? अरे रेंटल देगा ना, कंसिडरेशन देगा, और क्या देगा? लीज पेमेंट करेगा। चलिए, मैंने कुछ समझाया नहीं है, मैं लिखा देता हूं, तब तक सब लोग आ जाएंगे ऐसे मैं समझता हूं। Lease can be of two type. First, operating lease, दूसरा फाइनेंस लीज। मैंने कुछ समझाया नहीं है, अब मैं समझाने वाला हूं। ओके, ऑपरेटिंग लीज क्या होता है?
आप लिख के रखिए, फिर मैं समझाता हूँ। इसकी डेफिनेशन पढ़िए, हंसी आएगी। Lease other than finance lease is operating lease. Here lessee मतलब tenant takes asset on rental lease basis for a short period, of time. Risk and reward of the asset remains with lessor owner. मैंने कुछ समझाया नहीं है, खाली लिखा देता हूं, तब तक मैं मानता हूं कि सब लोग आ जाएंगे। Lessor is not able to recover the whole cost of asset from one tenant, one lessee. Example, कौन सी आजकल फ्लाइट चल रही है? इंडिगो। इंडिगो मतलब एयरक्राफ्ट कंपनी जो भी है ना, वो takes airplane on rent for 6 months. यहाँ तो आपने मकान 6 महीने के लिए किराए पर लिया। आप जब यहाँ मुंबई रहने आए ना, मकान किराए पर लिया 6 मंथ के लिए। फाइनेंस लीज क्या होता है, मैंने कुछ समझाया नहीं है अभी, बस 2 लाइन लिखने के बाद हम टॉपिक स्टार्ट करते हैं। मैं एज्यूम करता हूं तब तक सब आ गए होंगे। Finance lease means Where right to use asset is transferred along with risk and return. Anyway, मैं समझाता हूं ये क्या है, ठीक है। चलिए टॉपिक स्टार्ट करें। AS 19 start करूं मैं, बताइए जरा। लीजेस हम देखेंगे, इसमें किसकी बुक कीपिंग पढ़ेंगे एंड ऑल those things. चलिए स्टार्ट करें। ओके, लिखना बंद। चलो अभी ध्यान से देखो, सुनना ध्यान पर देखना। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 19 हम लोग स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। We are studying accounting standard 19, जिसका नाम है leases. Very simple, non technical language. Lease माने कोई भी असेट रेंटल पर लेना या तो देना, whatever you say. The one who takes उसके लिए लेना हो जाता है, the one who gives उसके लिए देना हो जाता है। सो लीज मीन्स कोई भी असेट रेंटल पर लेना। The one who gives asset on a rental basis उसे क्या बोलेंगे? Lessor, owner. And the one who takes the asset on a rental basis उसे क्या बोलेंगे? Lessee, tenant. Very simple example, जैसे आप मुंबई में हॉस्टल में रहने आए, एक फ्लैट आपने 11 मंथ के लिए रेंटल पर लिया, तो आप कौन हो गए? टेनेंट, लेसी हो गए। मकान मालिक कौन हो गया? ओनर, लेसर। अच्छा, ये 11 मंथ के लिए आपको क्या मिला? क्या आप असेट के मालिक बन गए 11 मंथ के लिए? नहीं, आपको वो फ्लैट यूज करने का अधिकार प्राप्त हो गया। You got a right to use asset.
You got a right to use asset, ठीक है। आपने उसके सामने क्या दिया? Rental consideration. So lease means transfer of right to use asset for a specified period. आपके एग्जांपल में 11 month for a consideration of a rental money, ठीक है। Lease can be of two type, operating, finance, ये सब देखेंगे। अब हमको ये टॉपिक में सीखना क्या है? अरे वेरी सिंपल, मुझे ये टॉपिक में ओनर एंड टेनेंट की बुक्स की जर्नल एंट्री सीखना है। मतलब कोई भी असेट हम रेंटल पर लेते हैं, मैं लेसर हूं या लेसी हूं, तो मेरी बुक में जर्नल एंट्री क्या होती है, ठीक है। सपोज हम बिजनेस के एंगल से सोचना, आपने कोई ऑफिस 11 मंथ के लिए रेंटल पर लिया, 11 मंथ के लिए at a rent of say 1 lakh rupees per month. बताओ आपकी बुक में एंट्री क्या करेंगे? माइक में बताओ एक जन। I repeat, आपने 11 मंथ के लिए कोई ऑफिस रेंट पर लिया है, क्या मुझे बता सकते हैं आपकी बुक में एंट्री एवरी मंथ जब रेंट पे करेंगे तब क्या करेंगे? या तो माइक में बोलो या तो चैट पर लिखो। आप माइक पर बोलो या तो फिर चैट में लिखो, जल्दी से बोलो। आपने 11 मंथ के लिए ऑफिस रेंट पर लिया है, बाद में 11 मंथ के बाद वापस दे देंगे। बताइए आपकी बुक में जर्नल एंट्री क्या करेंगे? वेल, रश्मि का सबसे पहला आंसर आता है, और खाली रश्मि नहीं, ऑल 33 लोगों, टोटल 34 में सही आंसर दिया है। आपने बोला रेंट अकाउंट डेबिट, ठीक है, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप सही है। और ओनर क्या एंट्री करेगा? Bank debit to rent. अब मेरी बात सुनना, मेरी बात सुनना, मेरा क्वेश्चन ये है, टेनेंट आप लोग बिल्डिंग डेबिट क्यों नहीं लिखेंगे, ऑफिस बिल्डिंग क्यों नहीं लिखेंगे, office debit to bank? Why the word rent, why not the word asset? ये मेरा क्वेश्चन आपको है। और ये एंट्री आप लोग 11th standard से सही तरीके से करके आ रहे हैं, क्योंकि उस जमाने में आपको टीचर ने बोला था एक एंट्री कि पेड रेंट टू लैंडलॉर्ड या लैंडलेडी या ऐसा कुछ तो था। रश्मि तो कैश लिखा है वो ठीक है, कैश बैंक वो सब ठीक है। My question is, आप रेंट डेबिट लिखते हैं, बिल्डिंग डेबिट क्यों नहीं लिखते? वो मेरा क्वेश्चन है। आप कहेंगे आप बिल्डिंग के, ऑफिस बिल्डिंग के मालिक नहीं बनते हैं। वेल, ठीक है, चलो एक्सेप्टेड, चलो एक्सेप्टेड। That means जब आप कोई असेट रेंटल पर टेम्पररी पीरियड पर लेते हैं, नीतीश आपने बोला राइट not transfer, वो गलत जवाब है। आपका राइट तो आपको मिल गया ना, असेट यूज करने का अधिकार मिला है 11 मंथ के लिए। नीतीश बोलता right not transfer, ownership not transfer, वो सब नहीं है आंसर।
ओके, आपने रेंट डेबिट टू बैंक लिखा, सही है। Okay, now my next question is, ये 11 मंथ में, ध्यान से सुनना मेरी बात, आप असेट को एकदम संभाल संभाल के वापरेंगे या रफ एंड टफ वापरेंगे? फटाफट चैट में लिखो। 11 मंथ में ऑफिस आपके पास है, 11 मंथ में आप वापस दे देने वाले, वो भी मालूम है आपको, या आपने घर रेंटल पर लिया 11 मंथ के लिए क्योंकि अपना खुद का हाउस कोई रिनोवेट हो रहा है, तो 11 मंथ के लिए आपने हाउस रेंट पर लिया है, तो 11 मंथ में आप रफ एंड टफ वापरेंगे कि एकदम केयरफुली वापरेंगे, संभाल संभाल के वापरेंगे? आप टेनेंट है। ये सक्षम बहुत भोला आदमी है, रश्मि सक्षम सब भोला आदमी है। वो भाई साहब बोलते हैं सक्षम हम एकदम केयरफुली वापरेंगे, झूठ बोल रहा है। रश्मि भी बोलती है we will be careful with the property, झूठ बोल रहा है। शशांक समझदार है, वो बोलता है रफ एंड टफ वापरेंगे। सोच के आंसर दो, 11 मंथ में हम रफ एंड टफ वापरेंगे कि एकदम संभाल संभाल के वापरेंगे? हृदयेश भी बोल रहा है रफ एंड टफ वापरेंगे क्योंकि अपनी असेट थोड़ी है, खराब हो गया तो हो गया। That means आप जब असेट कोई टेम्पररी पीरियड पर लेते हैं तो श्योरली हम लोग रफ एंड टफ वापरते हैं क्योंकि अपने को मालूम है अपनी असेट थोड़ी है। इस नहीं, सक्षम डिपॉजिट से क्यों काट ले? सक्षम बोलता है डिपॉजिट से काट लेगा, ऐसा जरूरी नहीं है आप रफ एंड टफ वापरेंगे, ज्यादा वेयर एंड टेयर किया, आप तोड़फोड़ करके नुकसान करेंगे तो डिपॉजिट से काटेगा, खाली रफ एंड टफ से थोड़ी डिपॉजिट से काटता है। गलत जवाब है सक्षम। हम रफ एंड टफ वापरेंगे। That means इसका जो रिपेयर है, नॉर्मल मेंटेनेंस है, नॉर्मल मेंटेनेंस बोलता हूं, तोड़फोड़ वाला नहीं, वो सब ओनर ही करता है। अच्छा, नेक्स्ट पॉइंट, that means ये प्रॉपर्टी की जो भी रिस्क है ना वो ओनर के पास होती है। अच्छा, सपोज भाव बढ़ गया है ना, प्रॉपर्टी एप्रिशिएट हो गया, तो रिवॉर्ड मिलता है, वो रिवॉर्ड भी किसको मिलेगा? ओनर को मिलेगा कि टेनेंट को मिलेगा? प्रॉपर्टी अप्रिशिएट हो गया, जल्दी से चैट में लिख के बताओ, प्रॉपर्टी अप्रिशिएट हो गया तो रिवॉर्ड मिलेगा, वो रिवॉर्ड ओनर को मिलता है। सही जवाब है आपका। तो ये जो आपने जो भी फीचर बताया उसको यदि मुझे टेक्निकल नाम देना है कि हम असेट टेम्पररी पीरियड के लिए भाड़े पर लेते हैं, रेंट लेते हैं, तो वो उसका नाम ऑपरेटिंग लीज। क्या बोलते हैं उसे? Operating lease. क्या लग रहा है इसमें जो मालिक है, जो ओनर है, मेरे से एक ही टेनेंट से असेट की फुल कॉस्ट रिकवर कर सकता है? यस और नो वर्ड लिखिए। I repeat my question, क्या लगता है मेरे से 11 मंथ में ही असेट की फुल कॉस्ट रिकवर कर सकता है? यस और नो बोलो।
चैट में बोलो यस और नो। क्या लगता है वीडियो देखने वाले को कि मालिक ओनर मेरे टेनेंट से 11 मंथ में फुल कॉस्ट रिकवर कर सकता है? Definitely no. तो आपने जो भी ये फीचर देखे वो असेट को टेम्पररी पीरियड पर रेंटल पर लेना है, उसे ऑपरेटिंग लीज बोलते हैं। And book keeping entry for operating lease is very simple. आप 11 से जो करते आ रहे हैं, not knowing the word, technical word operating lease, rent account debit to bank for tenant की बुक एंड ओनर की बुक बैंक टू रेंट, वो सही था। सो बताइए, अभी क्रिस्टलाइज करना है कि ऑपरेटिंग लीज क्या होता है। तो पॉइंट नंबर 1, ऑपरेटिंग लीज माने नंबर 1 असेट को टेम्पररी पीरियड पर भाड़े पर लेना। Number 2, tenant rough and tough use करेंगे, normal repair and maintenance owner को करना पड़ता है। Number 3, risk of the property, property suppose destroy हो जाती है अर्थक्वेक में तो रिस्क है वो भी ओनर की रहती है। प्रॉपर्टी एप्रिशिएट होती है तो रिवॉर्ड भी ओनर का होता है। एंड ओनर एक ही टेनेंट से पूरी कीमत वसूल रेंट के फॉर्म में नहीं कर सकता है। Will have to keep on searching more and more number of tenants to recover the whole cost of asset ultimately. And इसका बुक कीपिंग हो गया rent account debit to bank. तो ये बातें जो हम पहले से ही जानते थे, AS 19 भी वही बोलता है कि बुक कीपिंग कैसे करना होता है जब टेम्पररी पीरियड पर असेट भाड़े पर लेते हैं। ओवर। नेक्स्ट पॉइंट, अब ध्यान से सुनना, अब मेरी बात ध्यान से सुनना, दिमाग लगाना। अब मैं तुमको कुछ क्वेश्चन पूछता हूं। सपोज मुझे कोई नया बिजनेस स्टार्ट करना है, डेफिनेटली मेरे पास पैसे नहीं है तो मैं लोन लेता हूं। 5 लाख की लोन भी लिया, फिर मैंने मशीनरी खरीदा 5 लाख का। पता है ना हम एंट्री क्या करेंगे मशीनरी परचेस करने की, machinery to bank. Okay, 10 years की मशीन की लाइफ है, फिर डेप्रिशिएट करेगा every year, 50,000 depreciation to machine. मैंने 5 लाख का लोन लिया, नया बिजनेस स्टार्ट किया, मशीनरी टू बैंक परचेस किया एंड then depreciate किया, असेट यूज किया, लोन थोड़ा थोड़ा देते रहेगा। ओवर। वर्सेस मेरे पास पैसे नहीं है, नया बिजनेस है, ठीक है, मैं कोई मारवाड़ी मनी लेंडर के पास जाता हूं और बोलता हूं, ओ मारवाड़ी भाई मुझे 5 लाख की लोन लेना है, please give me the loan. क्या लगता है मारवाड़ी लोन देता है? जल्दी से बोलो, मारवाड़ी मनी लेंडर लोन देता है? आंसर यस और नो बोलो चैट में। क्या मारवाड़ी मनी लेंडर लोन दे रहे हैं? आंसर यस है। अबे उसका धंधा ही वो है, यस नो की क्या बात करता है, उसका धंधा ही है, वो दुकान लेके बैठा है लोन देने के लिए, यस। बट वो मारवाड़ी मनी लेंडर मुझे पूछता है कि आपको 5 लाख की लोन क्यों चाहिए? मैंने बोला मशीन लेना है और बिजनेस करना है। तो और फिर मारवाड़ी मुझे पूछता है मनी लेंडर, अच्छा कितना साल मशीन चलेगा? मैंने बोला 10 इयर्स की लाइफ है। बोलता है तुम मुझे लोन कैसे पे करेंगे? मैं बोला एवरी मंथ दे देंगे EMI।
तो मारवाड़ी मुझे ऑप्शन देता है कि मैं तुम्हें लोन दे रहा हूं 5 लाख का, फिर आप मशीन लेंगे, उसके बदले में मारवाड़ी क्या बोलता है, मैं आपको चलो मेरे साथ मार्केट में 5 लाख वाला मशीन पसंद करो, मैं वो मशीन ही लेता हूं। मारवाड़ी बोलता है, मनी लेंडर बोलता है मैं मशीन आपके लिए ले रहा हूं। मारवाड़ी बोलता है I will buy a machine for you and I will give you machine on rental. मतलब मारवाड़ी मनी लेंडर मशीन खरीदता है, वही मशीन मुझे रेंटल पर दे रहा है, वो भी फुल 10 इयर्स के लिए, और बोलता है 10 इयर्स का जो एग्रीमेंट है वो नॉन कैंसलेबल है, आप मुझे 10 साल के अंदर मशीन वापस नहीं कर सकते हैं। हाँ, आप जो मुझे लोन का इंस्टॉलमेंट देने वाले थे उसके बदले में उतना amount under the name rental charges दे देना। बिजनेस के एंगल से सोचना, बुक कीपिंग नहीं बोल रहा हूं। क्या मुझे ये डील चल जाएगी? मेरे को माइक यस और नो बोलिए। I repeat my question, am I okay with the loan? मैं टेनेंट टू बिजनेसमैन हूं, आपके जैसा स्टूडेंट हूं, कि मुझे चॉइस था, या तो मुझे मारवाड़ी मनी लेंडर लोन देगा, फिर मैं मार्केट में जाके मशीन खरीदेगा, मशीन 10 इयर्स चलेगा, तो मैं लोन इंस्टॉलमेंट में भर देगा। I am confident of my business. Versus Marwari money lender ने मुझे ऑप्शन दिया, चलो तुम मेरे साथ में, वो मेरे को बोलता तुम चलो मेरे साथ में, पसंद करो आपको 5 लाख वाला कौन सा मशीन है, मैंने पसंद कर दिया। फिर क्या करता है मारवाड़ी मनी लेंडर खुद मशीन परचेस करता है, फिर वही मशीन मुझे रेंटल पर देता है फुल 10 इयर्स के लिए, और जितना मैं EMI भरने वाला वो under the name rental charges देगा, और 10 इयर्स तक वो Marwari money lender agreement cancel नहीं करेगा, मतलब कि वो मेरे से मशीन वापस नहीं मांगेगा, neither I can give back. Tell me one thing, क्या मेरे को ये डील चल सकती है? जल्दी से बोलो।
Yes sir.
हाँ हाँ चल सकती है, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है।
Yes sir. Yes sir.
अब सुनना, ये डील का फीचर क्या है। नंबर 1, ये जो रेंटल एग्रीमेंट है, लीज माने रेंटल, वो शॉर्ट पीरियड है कि लॉन्ग पीरियड है? लॉन्ग पीरियड है, Almost full life है।
Long period.
ओके, अब दूसरी बात बताना, सोच के आंसर बोलना, ये जो असेट है वो मैं रफ एंड टफ वापरेगा कि जैसे मैं मालिक हूं, वैसे दिखावा तो भाड़े का है, पता है ना, दिखावा भाड़े का है, लेकिन ये असेट को मैं रफ टफ वापरेगा कि केयरफुली यूज करेगा? बोलिए।
Carefully.
खुद का बिजनेस है जैसे।
केयरफुली। ए ईशान महाजन, तू भोला मत बन, पागल मत बन, मेरे को गुस्सा मत दिला। ईशान महाजन बोलता है रफ एंड टफ वापरेगा। अबे ओ आधा, ईशान महाजन अपने चाचा की असेट है, खुद की असेट है, 10 साल तक मैं वापरने वाला हूं। ईशान महाजन तुमको अपना आंसर चेंज करना है कि तू मेरा ब्लड प्रेशर बढ़ा रहा है? मेरा ब्लड प्रेशर नहीं बढ़ाएगा, तुझे ब्लड प्रेशर में देगा। ईशान ने अभी तक आंसर चेंज नहीं किया, हाँ अब चेंज किया है। ईशान महाजन बोलता है हम लोग लाइक ओनर उसे केयरफुली वापरेंगे, बिल्कुल सही। अच्छा सोच के बोलना, इसकी रिपेयर मेंटेनेंस सब कौन देखेगा? हम ही लोग देखेंगे। अच्छा वो एग्रीमेंट तो कैंसिल हो नहीं सकता क्योंकि नॉन कैंसिलेबल एग्रीमेंट है। अच्छा बाद में ये असेट अप्रिशिएट हो गया नो, हमने तो 5 लाख में मशीन ले लिया, 1 मंथ के बाद 7 लाख या 8 लाख हो गया। तो ये अप्रिशिएशन का फायदा जो मारवाड़ी ओनर है उसे मिलेगा और इनडायरेक्टली हमें मिलेगा, 2 लाख की बचत हो गई। I repeat my question, price बढ़ गया मशीन का, जिसको बोलते हैं ना रिवॉर्ड हो गया, हमको सस्ते में मशीन मिला 5 लाख का, 3 महीने के बाद 8 लाख हो गया, तो प्राइस अप्रिशिएट हो गया। इनडायरेक्ट फायदा हमें मिलता है कि मारवाड़ी मालिक को मिलेगा? हमें मिलेगा। क्यों? क्योंकि हमको सस्ते में असेट मिल गई ना। अच्छा ऑपोजिट, हमने 5 लाख में खरीद ली, 3 महीने के बाद असेट का भाव डाउन हो गया, 3 लाख हो गया, असेट की वैल्यू डाउन हो गया, नुकसान हो गया। वो नुकसान किसको हुआ? इनडायरेक्ट नुकसान किसको हुआ? हमें ही हुआ। मारवाड़ी मनी लेंडर को क्या फर्क पड़ता है, उसको तो भाड़ा मिलने वाला है जितना लोन का इंस्टॉलमेंट था। That means अब ये फीचर पढ़िए, देखो अभी मेरी बात सुनना, यहाँ अभी मैं हिंदी लिखता हूँ, मुझे हिंदी लिखना आता नहीं है बट फिर भी ट्राई करता हूँ। दिखावा किसका है? लीज का है, लेकिन आत्मा, आत्मा माने रियलिटी क्या है? दिखावा ये है कि मैंने असेट पर भाड़े पर लिया है, बट रियलिटी क्या है? As if we are owner for full time period, full 10 years. तो जो एग्रीमेंट दिखावा भाड़े का है, टेक्निकली मैंने असेट भाड़े पर लिया, मैं एवरी मंथ भाड़ा दे रहा हूं, बट रियलिटी आत्मा, मुस्लिम लैंग्वेज में क्या बोलता है, रूह, ओनरशिप का होता है। तो ये वाले लीज को हम फाइनेंस लीज बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? सो फाइनेंस लीज मतलब क्या? फाइनेंस लीज मतलब long period lease, almost full life की लीज ऑलमोस्ट।
In that full life I will pay rental which is almost more or less EMI of the loan, almost. In that 10 years, I will use the asset very carefully. I can't give back the asset in 10 years. Neither the owner can ask me back. All repair and maintenance I will take. Risk and reward of price appreciating, depreciating सब indirectly मेरा होता है। So दिखावा एग्रीमेंट का भले भाड़े का है, रियलिटी क्या है? रियलिटी है कि we are the economic owner. शायद हम लीगल ओनर नहीं है 10 इयर्स के लिए, क्योंकि लीगल ओनर तो वो ओनर ही है, मारवाड़ी मनी लेंडर है, वो ओनर है ना असेट का, लीगल ओनर वो है। मगर बताइए इकोनॉमिक ओनर कौन है? जल्दी से बोलो।
हमें।
इकोनॉमिक ओनर तो हम ही है, इसे फाइनेंस लीज बोलते हैं। अब मुझे इसकी बुक कीपिंग करनी है, क्या लग रहा है मैं कैसे बुक कीपिंग करूं? जो एवरी मंथ भाड़ा देता हूं उसे rent to bank, rent to bank करूं, या ऑप्शन एज if मैं ओनर ही हूं मशीन डेबिट टू बैंक करूं एंड बाद में डेप्रिशिएट करूं? क्या लग रहा है what is more appropriate? True picture, financial true and fair view किसमें मिलेगा? बताइए मुझे। True fair and view financial statement में किसे मिलेगा? फाइनेंस लीज में रेंट अकाउंट टू बैंक करते जाऊं एवरी मंथ कि मैं एसेट को पहले ही लिख डालूं? आप कोई एग्जाम्पल दे सकते हैं इस प्रकार की डील का कि जहां मैं दिखावा भाड़े का है बट मैं इकोनॉमिक ओनर हूं? बेस्ट एग्जाम्पल दो, आपने स्टडी कर लिया लास्ट ईयर, पूरा एक चैप्टर पढ़ लिया, उसकी बुक कीपिंग हो। ये फाइनेंस लीज का बेस्ट एग्जाम्पल दे दो। क्या हायर परचेज इसका बेस्ट एग्जाम्पल है या नहीं है? Write the answer yes और no, write the answer yes और नो। क्या हायर परचेज इसका बेस्ट एग्जाम्पल है? है। देखो ना, हायर परचेज में क्या होता है, मैं असेट रेंटल पर लेता हूं, जो भी पैसा देता हूं they are like rental charges. मैं मालिक नहीं बनता हूं टिल the end, मैं तो एंड में ही मालिक बनता हूं ना, स्टार्टिंग में नहीं हूं। बट हम असेट, भले हम मालिक नहीं है, भले हम मालिक नहीं है, भले हम मालिक नहीं है, फिर भी याद करिए मोटर कार, कंप्यूटर हम क्या प्राइस पर लिखते थे? फुल कैश प्राइस पर। क्यों? क्योंकि वो फाइनेंस लीज था, वहां दिखावा भाड़े का था, बट रियली तो हम ही economic owner of the asset है। सो फाइनेंस लीज की बुक कीपिंग में हम जब एंट्री करेंगे ना, मशीन अकाउंट डेबिट या असेट अकाउंट डेबिट, क्या लगता है खाली मंथली भाड़े के हिसाब से करेंगे कि स्टार्टिंग से ही असेट पूरा प्राइस पर लिखेंगे? बताइए। Write the word only rental charges और फुल प्राइस, दोनों में से एक वर्ड लिखो। स्टार्टिंग में asset debit only rental charges से करना होता है या फुल चार्जेस से करना होता है? जल्दी से बोलो।
जल्दी से बोलो। ओनली रेंटल चार्जेस की फुल प्राइस? फुल प्राइस सही है। 31 स्टूडेंट मेरे साथ में पढ़ रहे हैं और बाकी के लोग घर पे मजा मार रहे हैं, ठीक है। तो अब हम बुक कीपिंग पर चलते हैं। देखो फाइनेंस लीज में क्या होता है, right to use owner transfer to tenant along with the risk and return almost for full period. पूरी रिस्क रिवॉर्ड टेनेंट की बन जाती है, वो संभाल संभाल के असेट यूज करेंगे, लॉन्ग पीरियड होता है, नॉन कैंसिलेबल लीज होती है। बट ऑपरेटिंग लीज में क्या होता है, other than finance lease, operating lease में क्या था, asset was taken for a short period, risk reward owner के पास ही रहता है and owner is not able to recover the whole cost of asset from one tenant. अभी तो पता है ना, जो रेंटल चार्जेस हम पे करेंगे, हाँ टेनेंट पे करेगा। यहाँ मारवाड़ी मनी लेंडर ने हमारे लिए मशीन खरीदे था, तो सोच के आंसर दो, मारवाड़ी मनी लेंडर क्या मेरे से फुल कॉस्ट वसूल करेगा या नहीं करेगा under the name rental charges over the 10 years? Yes और नो वर्ड लिखो। क्या लग रहा है फाइनेंस लीज में मारवाड़ी मनी लेंडर मेरे से फुल मशीन की कीमत वसूल कर लेगा या नहीं कर लेगा? डेफिनेटली कर लेगा, डेफिनेटली कर लेगा। बिल्कुल सही समझ रहे हैं आप, ब्रिलियंट है। एमबीए CA तो तुम हो ही सकते हो, होना है तो, नहीं तो एमबीए CA को नौकरी पर रख लेना, कोई टेंशन नहीं है। चलिए अब मैं आगे जा रहा हूं, अब मेरी बात सुनना। Owner and tenant agreement writing में बताएंगे, बरोबर है। वो जो एग्रीमेंट होना उसके अंदर ऐसा क्या इंडिकेटर होगा, रेड लाइट बंद चालू होगी, कि जो हमें बताएगा वो हमारा ध्यान केंद्रित करेगा, हमारा ध्यान उनकी ओर खींचेगा वो लाइट अपनी को, कि मैं फाइनेंस लीज हूं, मुझे पहचाना, फुल कॉस्ट से एंट्री करना अपनी किताब में, फुल प्राइस से एंट्री करना। I repeat, मैं ऐसा बोल रहा हूं, नेक्स्ट पॉइंट हम लिख रहा हूं, आप भी लिखते जाना। मैं थर्ड पॉइंट पर आया हूं, वो थर्ड पॉइंट का नाम है indicators of finance lease. Indicators of finance lease मतलब ऐसा वो लीज का एग्रीमेंट सपोज जो राइटिंग में है, ऐसा क्या लिखा होगा कि वो बताएगा कि भाई मैं फाइनेंस हूं, मैं फाइनेंस लीज हूं, मैं लॉन्ग पीरियड लीज हूं, फुल प्राइस से एंट्री करना, ऐसा कुछ इंडिकेटर तो होगा ना। जैसे एक एग्जांपल हो सकता है कि भाई lease is for full life of asset, ऐसा कुछ सेंटेंस हो सकता है। ऐसा सेंटेंस हो सकता है tenant can not give back the asset in 10 years time to me, owner ऐसा लिख सकता है। तो ये एक इंडिकेटर हो गया। ऐसा क्या क्या इंडिकेटर हो सकता है जो हमें बताएगा कि भाई मैं फाइनेंस लीज हूं, मैं फाइनेंस लीज हूं, फुल प्राइस से एंट्री करो। तो आप भी लिखना स्टार्ट करो। If any of the following indicators exist, then Such lease agreement समझो, चलो, agreement is considered as finance lease। मतलब एग्रीमेंट में ऐसा कुछ भी लिखा होगा तो माना जाएगा कि ये फाइनेंस लीज है। Finance lease means tenant economic owner of the asset बन जाता है। तो ऐसा एग्रीमेंट में क्या लिखा होगा, क्या इंडिकेटर होगा? Number 1, transfer of ownership automatically at the end of lease term. Lease term means वो पीरियड, एग्रीमेंट का पीरियड। सपोज मैंने मोटर कार 5 इयर्स के लिए रेंटल पर लिया है, ठीक है, मैं 5 इयर्स तक रेंटल चार्जेस दे रहा हूँ। चार्जेस का नाम रेंटल चार्जेस बोलो, फाइनेंस चार्जेस बोलो, कुछ भी बोलो, that's EMI बोलो। फिर वो एग्रीमेंट में लिखा है at when last installment is paid the tenant will become automatic owner of the asset. ऐसा कोई एग्जाम्पल दे सकते हैं इस प्रकार की डील को हम क्या बोलते हैं, जो लास्ट ईयर का टॉपिक था, क्या बोलते हैं ये टॉपिक को, कि वो एग्रीमेंट में लिखा है कि when last instalment, हाँ
Hire purchase. Hire purchase.
Yes, तो क्या हायर परचेस फाइनेंस लीज है? बोलिए, क्या हायर परचेस फाइनेंस लीज है? हाँ, हायर परचेस फाइनेंस लीज है। एंड क्योंकि ना हायर परचेस फाइनेंस लीज है, हम asset account debit full price से स्टार्टिंग में करते हैं। सो जब हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, ग्रीन कलर पढ़िए, what are we studying? We are trying to find out the indicator of finance lease. मतलब वो एग्रीमेंट में ऐसा क्या वर्डिंग, क्या सेंटेंस, क्या इंडिकेटर होगा जो हमें बताएगा मैं फाइनेंस लीज हूं, मैं फाइनेंस लीज हूं। आंसर, वो एग्रीमेंट में एक क्लोज, एक पैराग्राफ ऐसा हो सकता है जो बताता है कि असेट की ownership automatically without doing anything will be transferred to tenant once the last installment is paid. So surely a finance lease है। The best example of such agreement we call hire purchase agreement. Second, where वो second first type का ही है, but थोड़ा mild किया है, थोड़ा dilute किया है। Where lessee has purchase option at the end at very reduced price and lessee is certain to opt for purchase. Lessee is certain to opt for purchase. This option is given in the beginning itself. First and second में एकदम मामूली फर्क है। फर्स्ट में क्या है पता है कि विदाउट डूइंग एनीथिंग फ्रीली मुफ्त में asset will be transferred to the tenant lessee at the end of the period. Second में वेरी माइनर डिफरेंस कि जैसे कि भाई हमने मर्सिडीज गाड़ी रेंटल पर लिया है, 10 इयर्स का रेंटल है और बोला है एग्रीमेंट में लिखा है at the end of 10 year Mercedes will belong to the tenant for which he has to pay only say 1 rupee. 1 रुपया खाली देना है, बट 1 रुपया देना है तो क्या लग रहा है टेनेंट 1 रुपया देके ये मर्सिडीज लेने वाला है, गारंटी से लेने वाला है। क्यों पता है? अबे 10 इयर्स में ही ओनर ने पूरी कीमत हमारे से वसूल कर दी है, 1 रुपया तो खाली दिखावा है। सो इवन ऐसा 1 रुपये के बदले 100 रुपया भी बोलो या 1 लाख भी बोलो, 1 लाख भी बोलो तो मीनिंग अभी भी वही रहेगा, क्योंकि टेनेंट ने पूरा पैसा ऑलरेडी दे दिया under the name EMI, under the name lease rental. So where lessee has a purchase option, lessee को ऑप्शन दिया गया है कि एट the end आप बहुत सस्ते भाव, ऑलमोस्ट फ्री के भाव में आप पैसा देके असेट खरीद सकते हैं। एंड पक्का लेसी असेट खरीदेगा ही, क्योंकि इवन स्क्रैप डीलर उससे ज्यादा पैसा देगा अपने को। और ये ऑप्शन एग्रीमेंट में स्टार्टिंग में लिखा है। तो पता है ये जो ऑप्शन दिया गया है टेनेंट को कि आप असेट खरीद सकते हैं वेरी रिड्यूस रेट, वो एक रेड कलर की लाइट फ्लिकर होते जा रही है और ऑडिटर का और अकाउंटेंट का ध्यान केंद्रित करती है, अट्रैक्ट करती है ध्यान कि मैं फाइनेंस लीज हूं, मुझे पहचानो, मैं फाइनेंस लीज हूं, मुझे पहचानो। और पहचानने के बाद एंट्री सही तरीके से करो। हाँ, ठीक है, तो ये हमारा सेकंड इंडिकेटर है। हम लोग सीख रहे हैं कि ऐसा एग्रीमेंट में क्या क्या हो सकता है। Answer any of the following indicator है तो फाइनेंस लीज है और एंट्री अकॉर्डिंगली करना होता है। तीसरा, where lease term covers substantial period of economic life of asset. Where lease term मतलब वो पीरियड जो है rental period covers substantial period of economic life of asset. मतलब क्या, समझो असेट की लाइफ 10 इयर्स है और हमारा रेंटल एग्रीमेंट भी 10 इयर्स का ही है, तो अंडरस्टूड है ना, लेसर ओनर हमारे से पूरी कीमत वसूल कर लेगा। So where the period of the asset, the lease period is almost substantial part of asset का life, surely it will be a finance lease. Fourth, कोई भी एक इंडिकेटर इनफ है, where amount paid as rentals in terms of present value is almost equal to fair value, almost equal to fair value of asset. ये क्या चक्कर है, ध्यान से सुनना। सो सपोज कोई असेट 5 लाख में मिलती है बाजार में, मैं बाजार में जाके 5 लाख पर असेट ले आता हूँ, लेके आ सकता हूँ, पैसा है तो लेके आऊँ ना, बाजार में 5 लाख में असेट मिलती है। बट मैंने असेट 5 लाख में लेने के बदले में किसी से रेंटल पर लिया, 5 इयर्स के लिए रेंटल पर लिया और एवरी ईयर मैं 1,50,000 1,50,000 का रेंट पे कर रहा हूँ। अब जब ये 1,50,000 1,50,000 का रेंट पे करके उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालता हूँ, वो नियर टू 5 लाख ही आती है। तो उसका मतलब क्या, मैंने 1,50,000 1,50,000 1,50,000 ऐसे रेंटल पे किया, ऐसा ओनर को मिला है, और ये 1,50,000 को जब डिस्काउंट करके उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालती है, वो नियरली 5 लाख ही आती है। What does it mean? अरे भाई, वो रेंटल चार्जेस को हम जब डिस्काउंटिंग करते हैं और प्रेजेंट वैल्यू निकालते हैं, it is almost near to fair value of the asset prevailing in the market, then answer बहुत सिंपल है, it means ये फाइनेंस लीज है। हम असेट के इकोनॉमिक मालिक बन गए। हम लोन लेने के बाद में असेट खरीदने के बदले में, ईएमआई देने के बदले में जो रेंटल चार्जेस पे करते हैं वो करीब करीब उतना ही है जो हम बाजार में असेट खरीद सकते हैं। So where amount paid as a rental in terms of present value is almost equal to fair value of asset. American GAAP में, अमेरिकन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में बोला जाता है कि एटलीस्ट उसकी प्रेजेंट वैल्यू 90% तो हो जानी चाहिए। मतलब ये रेंटल चार्जेस की present value 90% of the asset तक है तो श्योरली वो इकोनॉमिक ओनरशिप इंडिकेट करती है। ऑलराइट, बाय the way हम पढ़ क्या रहे हैं? अरे हम लोग स्टडी कर रहे हैं इंडिकेटर ऑफ फाइनेंस लीज। ऐसा एग्रीमेंट में क्या लिखा है जो हमें बताते हैं मैं फाइनेंस लीज हूँ, मैं फाइनेंस लीज हूँ। मगर आपको जान के क्या करना है कि ये एग्रीमेंट फाइनेंस लीज का है। अब बुक कीपिंग एंट्री उसके ऊपर डिपेंडेंट है। यदि शॉर्ट पीरियड का ऑपरेटिंग लीज है तो सीधा रेंट टू बैंक हो जाएगा, और यदि फाइनेंस लीज है, लॉन्ग पीरियड इकोनॉमिक ओनर हम बन जाते हैं तो asset to asset account debit to जो भी लिखेंगे वो फुल प्राइस पर लिखेंगे, एज if हम असेट के मालिक है। सो आपको जानना जरूरी है कि मालिक टाइप का एग्रीमेंट है या नहीं है, फाइनेंस लीज एग्रीमेंट है या नहीं है। Fifth point, where asset is of specialized nature and cannot be used by person other than lessee. Tenant के सिवा कोई नहीं वापस सकते है। Cannot be used by person other than lessee without making major modifications. मैं बताता हूँ इसका मीनिंग क्या है। Where asset is of a specialized nature and cannot be used by person other than the lessee without making major modifications. See the meaning. Suppose मेरी कंपनी का नाम है ONGC Limited, Oil and Natural Gas Commission Limited. हमारा बिजनेस है समंदर में से तेल निकालना, क्रूड ऑयल निकालना। एग्जाम्पल है। ओके, मुझे समंदर में से क्रूड ऑयल निकालने के लिए ऑयल रिग प्लेटफॉर्म चाहिए।
वैसे तो प्लेटफॉर्म की लाइफ 5 इयर्स है, समझने के लिए 100 करोड़ का आता है, 5 इयर्स की है। मैं ONGC हूं, मुझे 100 करोड़ पे करके खरीदना नहीं है, परचेस नहीं करना है, तो मैं किसी सप्लायर के पास जाके बोलता हूं please give me on a rental basis, but I want only for 3 years. वैसे तो ऑयल रिग की कीमत 5 years, I mean life 5 years है, बट मुझे सिर्फ 3 साल के लिए रेंटल पर चाहिए। अब प्रॉब्लम क्या है पता है, सप्लायर को मेरे लिए स्पेशली ये ऑयल रिग कंस्ट्रक्ट करना पड़ता है, समंदर में लगाना पड़ता है, और 3 साल के लिए मैं ले रहा हूं, बाद में वो इसे डिसमेंटल करके और किसी को नहीं दे सकता है। वो कस्टमाइज नेचर की एसेट है, स्पेशलाइज नेचर की एसेट है। अब तुम अपना दिमाग लगाओ, बिजनेस के एंगल से सोचना। सपोज वो आप सप्लायर है, आपका ऑयल रिग बनाने का और बेचने का बिजनेस है, आप रेंटल पर देने के लिए तैयार है ONGC को 3 इयर्स के लिए, 100 करोड़ की कॉस्ट है। सोच के मेरे को आंसर दो, वो 3 इयर्स में आप प्रोपोर्शनेटली ओनली 60 करोड़ ONGC से वसूल करेंगे कि 3 इयर्स में पूरी 100 करोड़ की कॉस्ट वसूल कर देंगे? आंसर लिखो चैट में। I repeat my question, business के एंगल से आंसर देना। मैं मानता हूं असेट की लाइफ 5 इयर्स है, मैं मानता हूं ये बात, लेकिन ONGC को 3 इयर्स में चाहिए ना, उसमें हम क्या करें? वो बोलता है 3 इयर्स के बाद लेके जाना। अब प्रॉब्लम है कि 3 इयर्स के बाद उसको तोड़ फोड़ करके किसी को बेच नहीं सकता हूँ, because वो कस्टमाइज स्पेशलाइज टाइप की असेट है। अब आपको बिजनेस का कॉल लेना है, ONGC बोलता है मुझे एक कोटेशन दो, रेंटल कितना लेंगे, तो आप अंडर the name rental 3 साल का प्रपोज असेट की कॉस्ट 100 करोड़ है समझने के लिए, आप 3 साल में टेनेंट ONGC से ओनली 60 करोड़ वसूल करेंगे कि पूरा 100 करोड़ फुल कॉस्ट 3 साल में ही वसूल कर लेंगे? जल्दी से आंसर दो। ओ आदित्य, तू अपना धंधा बंद करवा देगा, इतना भोला मत बन आदित्य। आदित्य तुम ONGC नहीं है, तुम वो ऑयल रिग बनाने वाला आदमी है। I repeat my question, Aditya को क्वेश्चन ही समझता है। मेरा क्वेश्चन है आदित्य कि आप 3 साल से ONGC से कितना पैसा वसूल करेंगे? प्रोपोर्शनेटली ओनली 60 करोड़, और बाद में 2 साल के लिए असेट को घर जमाई बनाएंगे कि पूरी 3 साल में ही 100 करोड़ वसूल कर लेंगे? आदित्य जल्दी से आंसर दो। हाँ, अभी आदित्य ने अभी सही आंसर दिया है और पूरा ऑल 30 स्टूडेंट ने सही आंसर दिया है कि आप ONGC से 3 साल में ही पूरी असेट की कीमत 100 करोड़ वसूल कर लेंगे, क्योंकि बाद में 2 साल में तो असेट का कोई यूज नहीं होगा, भंगार में चला जाएगा। तो देखो ये बात इधर लिखी है, where asset is of a specialized nature and cannot be used by person other than lessee without making major modification.
तो ओनर यहाँ वो शॉर्ट पीरियड में भी पूरी असेट की कीमत वसूल कर लेगा। 3 साल में पूरा ओनर, मैं, आप ONGC से 100 करोड़ वसूल कर लेंगे। तो बताओ ये टेम्पररी पीरियड की ऑपरेटिंग लीज का फीचर हुआ या लॉन्ग पीरियड फाइनेंस लीज का फीचर बनेगा? जल्दी से बोलो, ये लीज को हम ऑपरेटिंग लीज बोलेंगे कि फाइनेंस लीज बोलेंगे? जल्दी से आंसर दो, ऑपरेटिंग लीज बोलेंगे या फाइनेंस लीज बोलेंगे? आंसर फाइनेंस लीज बोलेंगे। ठीक है, सो 5 में से कोई भी इंडिकेटर है ना तो वो फाइनेंस लीज बोलेंगे। और फाइनेंस लीज की बुक कीपिंग कैसे होती है पता है? एज if the asset मुझे स्टार्टिंग में फुल टेनेंट की बुक में, भले मैं टेनेंट हूँ मालिक नहीं हूँ, लाइक हायर परचेस, मैं asset account debit full price पर लिख देता हूँ। फुल प्राइस कैसे निकालना है हम देखेंगे। अच्छा, क्वेश्चन कैसे होता है अभी तक जो पढ़ाया मैंने उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप के भी क्वेश्चन आते हैं अभी तक पढ़ाया उसमें। जैसे CA एग्जाम में 5 क्वेश्चन दिया था ना, 1 2 3 4 5, आपको बताना था फाइनेंस लीज है या ऑपरेटिंग है। जब ऑब्जेक्टिव एग्जाम है तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट बनता है, और सब्जेक्टिव एग्जाम में भी 5 मार्क का शॉर्ट नोट का क्वेश्चन बनता है। अब चलते अकाउंटिंग एंट्री। अब क्या पर, किसके पर चलते हैं? वही बुक कीपिंग पार्ट पर चलते हैं। अब हम बुक कीपिंग पार्ट पर चलते हैं। मैं किसका अकाउंटिंग सिखाऊं, ऑपरेटिंग लीज का कि फाइनेंस लीज का? जल्दी बोलो। इनफैक्ट ऑपरेटिंग लीज में अकाउंटिंग क्या सिखाना है वो तो आप 11 से करते आ रहे हैं कि जब असेट टेम्पररी पीरियड पर रेंटर पर लेते हैं, rent account debit to bank, और ओनर पास करता है बैंक टू रेंट, खत्म। ऑपरेटिंग लीज का अकाउंटिंग सीखना ही किधर है? मुझे जो सिखाना है करीब करीब हायर परचेस टाइप का जो सिखाना है वो तो फाइनेंस लीज का है। Accounting for finance lease, books of पहले सिखाऊं कि टेनेंट पहले सिखाऊं, परचेजर की सेलर? टेनेंट की बुक। समझने के लिए रिमार्क, ऑलमोस्ट किसके सिमिलर है ये? जल्दी से बोलो, ऑलमोस्ट किसके सिमिलर है ये अकाउंटिंग? जल्दी से बोलो। अरे यार जल्दी से बोलो ना, कौन सा टॉपिक से ऑलमोस्ट सिमिलर होगा ये? ऑलमोस्ट कौन सा टॉपिक से सिमिलर होगा? अरे यार एक का भी आंसर नहीं आया, very bad. Similar to which topic? अरे very similar to hire purchase होगा ना, very similar to hire purchase, क्योंकि वही तो देखा था ना हमने फुल प्राइस। सो परचेसर की बुक में एंट्री करा रहा हूँ ना, लेसी की बुक में एंट्री करा रहा हूँ। किसकी बुक में हम एंट्री कर रहे हैं? लेसी की बुक में। ठीक है, ठीक है। Take asset on lease, entry बताओ।
क्या एंट्री करूं? असेट अकाउंट डेबिट, बरोबर ना? आपको सपोज असेट अकाउंट डेबिट का और अच्छा डिस्क्रिप्शन देना है तो लिख सकते हैं asset on lease account debit to what, bank या टू सप्लायर, वेंडर? जल्दी से बोलो, असेट डेबिट टू वेंडर और बैंक? अरे वेंडर ना, पूरा पैसा कहां दिया है? Being asset taken on lease. अब क्वेश्चन है अमाउंट, अमाउंट, अमाउंट कैसे निकालेंगे? अमाउंट कैसे निकालेंगे? तो amount would be what? Okay, amount would be what? तो ध्यान से सुनना, सुनना, आप मुझे आंसर देंगे। सपोज मैं कोई कंप्यूटर परचेस करने जा रहा हूं, वैसे तो उसका market price, fair value, market price बोलो, एमआरपी बोलो, फेयर वैल्यू बोलो, कंप्यूटर का 60,000 है। i5 purchase करने जा रहा हूं, मैं लेने गया, 60,000 का बजट है, लेकिन दुकान में जाके देखा वो तो अपना स्टूडेंट है अंकित, वो बोलता है अरे सर गुरु दक्षिणा ले लो, आपको 55,000 में दे देता हूं। चलो, मैंने बिजनेस के लिए कंप्यूटर खरीदा, वैसे तो मेरा बजट भी 60 था, मैं 60 पे करता हूं तो कंप्यूटर टू बैंक 60 करता हूं, लेकिन वो स्टूडेंट ने मुझे 55 में बेचा, तो बताओ 5,000 डिस्काउंट दे दिया। मैं मेरी बुक में असेट टू बैंक 55 लिखूं या 60 लिखूं? जल्दी बोलो, 55 लिखूं या 60? कुछ नहीं हो सकता है तुम लोग का, गोन केस है। बताओ 55 की 60? अरे 55 की 60, 55 सही जवाब था।
चलिए, सो अब मेरी बात सुनो, यहां भी यही फंडा यूज होगा कि मैं 60 लिखूं कि 55 लिखूं। तो सुनिए, देखो अमाउंट क्या होगा। Answer amount fair value, fair value of asset. हाँ, फेयर वैल्यू कितना बोला मैंने, से 60,000 MRP। और मुझे कितने में पड़ता है तो बताओ, मुझे कितने में पड़ता है वो कैसे कैलकुलेट करूं? तो आंसर प्रेजेंट वैल्यू ऑफ, सुनना ध्यान से, लिखना मत। वैसे तो मार्केट भाव असेट का 5 लाख है, 5 लाख है, मगर मैं तो इंस्टॉलमेंट में दे रहा हूं ना, तो कैसे कंपेयर करूं? तो very simple, present value of minimum lease payment.
चलिए बोलिए, बताओ मुझे ये असेट कितने में पड़ रही है? फेयर वैल्यू 5 लाख और what? Present value of minimum lease payment from view point of lessee. Common sense चला, ये क्या है? अरे वेरी सिंपल, बाजार में से तो I can buy it at 5 lakh, वो एमआरपी है, फेयर वैल्यू है, बराबर है, एमआरपी फेयर वैल्यू 5 लाख, लेकिन मैं तो ऐसा इंस्टॉलमेंट में दे रहा हूँ ना, at the end of first year, second year, third year, fourth year से फिफ्थ ईयर, फिर फिफ्थ ईयर में मैं और भी 1 लाख रुपया दे रहा हूँ लास्ट में परचेस करने के लिए। तो ये जो 6 लाख पे कर रहा हूँ वो तो इंस्टॉलमेंट में दे रहा हूँ, उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालो। सपोज उसकी प्रेजेंट वैल्यू, हाँ सपोज उसकी प्रेजेंट वैल्यू 4,75,000 आ रहा है, तो उसका मतलब 5 लाख वाला असेट मैं तो 475 में परचेस कर रहा हूँ। भले दिखावा 6 लाख का है, लेकिन वो तो टुकड़े टुकड़े में ना इंटरेस्ट के साथ है, उसको डिस्काउंटिंग करते हैं, इंटरेस्ट हटा देते हैं, तो प्रेजेंट वैल्यू तो 4,75,000 है। अब बताओ असेट में 5 लाख पर लिखूं या 4,75,000? बाजार में 5 लाख पर मिलती है, अपना दोस्त ने 475 में दिया, तो हम 475 में लिखेंगे, समझे? So that is the meaning of this. So asset account debit to lessor, asset account debit to lessor, क्या प्राइस पर लिखना है? या तो fair value of the asset, या तो प्रेजेंट वैल्यू ऑफ लीज के लिए जो मुझे मिनिमम पेमेंट करना पड़ता है ना, मिनिमम मतलब वो तो नाम है ऐसा ही, मिनिमम जो एक्चुअल पेमेंट को मिनिमम पेमेंट बोलते हैं, from view point of lessee, ठीक है। इसको कभी कभी शॉर्ट में एमएलपी लेसी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? MLP lessee. अच्छा, what is the meaning of MLP lessee? ये कैसे निकलेगा? Meaning of MLP lessee, meaning of MLP lessee क्या होता है?
ये क्यों जानना है? क्योंकि इसको डिस्काउंटिंग करने वाला हूं ना। वेरी सिंपल, कॉमन सेंस चलाओ। अरे भाई लीज के लिए जो मुझे पेमेंट करना पड़ेगा टेनेंट को, उसको एमएलपी मिनिमम पेमेंट बोलते हैं। क्या होता है ये सोच के आंसर देना। लीज रेंटल जो मुझे 5 साल 10 साल जो भी लीज रेंटल देना होता है वो लिखेगा, प्लस मैंने बोला होगा ना 1 रुपये में असेट खरीद रहा हूं या 10,000 में असेट खरीद लेगा या एंड में जो भी है, गारंटेड जो मैंने गारंटी दिया है ना भाई आपकी असेट ले रहा हूं वो वाली प्राइस दिया है तो है, तो है, नहीं तो नहीं है। गारंटेड रेसिडुअल वैल्यू, जीआरवी बोलते हैं कभी कभी, guaranteed residual value by lessee और ऑन his behalf, ये दोनों का टुकड़ा करो, इसको बोलते हैं एमएलपी लेसी। सुनना मीनिंग, मैंने 1 लाख 1 लाख 1 लाख 1 लाख ऐसा 5 इयर्स के लिए बोला है, प्लस बोला है से लास्ट में 2 लाख में मैं असेट खरीद लेगा, तो फिर आंसर आ गया 7 लाख। ये एमएलपी है, मिनिमम पेमेंट करना है मुझे 7 lakh, but over the years उसकी प्रेजेंट वैल्यू मैं निकालेगा to find out the actual price. कितने लोग को ये समझ में आया है? वो वाई वर्ड लिखो, नहीं समझ में आया है तो एन वर्ड लिखो। ये वाला पार्ट एमएलपी वाला पार्ट की बात कर रहा हूँ। वाई मतलब समझ में आया कि एमएलपी वर्ड क्या है। एमएलपी मतलब टेनेंट को कितना पैसा देना है अल्टीमेटली, उसको एमएलपी बोलते हैं। उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालना है ना, क्योंकि एमएलपी तो मैं टुकड़े टुकड़े दे रहा हूँ ना ओवर the 5-7 years. जिसको समझ में आया वो वाई वर्ड लिखो, नहीं समझ में आया वो एन वर्ड लिखो। क्या समझना है नहीं समझना है एमएलपी वर्ड। चलो 30 लोगों को तो समझ में आ रहा है, इंटेलिजेंट लोग हैं, मुझे बहुत खुशी हो गई कि तुम लोग कुछ तो समझ रहे हैं जो मैं समझा रहा हूँ। सो हम लोग लाइक हायर परचेज ही एंट्री करना है, asset account debit to vendor, कितना, या तो फुल फेयर वैल्यू लिखो या तो जो हम पेमेंट करने वाले हैं उसको डिस्काउंटिंग करके लिखो, whichever is lower. Whichever is lower आएगा या हायर आएगा? बोलो हायर होगा या लोअर होगा? हायर होगा ये नहीं तो ये हायर होगा या लोअर वाला होगा? हायर वाला कि लोअर वाला? जल्दी से बोलो, हायर वाला या लोअर वाला? Fair value और present value, lower of, lower of word add करो, amount would be lower of fair value और present value, lower of amount would be lower. क्यों लोअर? वेरी गुड, सब सही लोग ने लिखा है ना। अभी तो बोला ना कि 60,000 का कंप्यूटर मेरा स्टूडेंट ने 55 में दिया है तो मैं 55 में एंट्री करेगा। वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है, आप सही समझ रहे हैं, आपका भविष्य उज्जवल है क्योंकि आप में समझने की शक्ति है, आपकी सिंसियरिटी नहीं है बट कैपेसिटी तो है। Okay, MLP of lessee does not include MLP मतलब टोटल पेमेंट जो मैं टेनेंट करने वाला हूँ, सिंपल लैंग्वेज में लीज के लिए जो मुझे मिनिमम पेमेंट करना है, मैं टेनेंट हूँ। MLP of lessee does not include contingent rent, rent which is based on production or rendering of services. MLP मतलब minimum payment does not include contingent rent based on production or rendering of services. मतलब ये लाल वाला रेंट टेनेंट दे भी सकता है, नहीं भी दे सकता है, based on many more condition. मतलब वो पेमेंट करने की कोई गारंटी नहीं है, तो उसको हम लोग प्रेजेंट वैल्यू निकालने के टाइम पर इंक्लूड नहीं करेंगे। ठीक है, आगे चले। सो हमने असेट खरीद लिया, हायर परचेस याद करिए, रेड कलर समझ में आया कि मिनिमम पेमेंट की हम जो बात कर रहे हैं, it will not include contingent rent, rent which is based on production और रेंडरिंग ऑफ सर्विस, ऑब्वियसली, क्योंकि वो तो गारंटी भी नहीं है ना। ये लोअर वर्ड इंपॉर्टेंट है, आपको लिखना है। ठीक है, अब बताओ हायर परचेस याद करो, हायर परचेस के साथ मैं कंपेयर करता हूं। वहां हम लोग क्या करते थे, पहली एंट्री याद करिए, असेट टू वेंडर करते थे, याद है, फुल प्राइस, यहां भी वही हो गया। अच्छा, बाद में वहां डाउन पेमेंट करते थे, यहाँ डाउन पेमेंट जैसा कुछ नहीं होता है, बट यदि मैं लीज रेंट जो बोलता हूं ना, अभी मेरे को पेमेंट करना है ना टेनेंट को, वो फर्स्ट डे करता हूं, फर्स्ट डे, तो फिर एंट्री हो जाएगी वेंडर टू बैंक। यदि मैं फर्स्ट डे पेमेंट करता हूं तो हाँ, कि मेरे को फर्स्ट डे पेमेंट करना है, और सपोज एंड में करता हूं तो ये वाली एंट्री नहीं होगी। सो वेंडर टू बैंक कब लिखेंगे, जब फर्स्ट डे से ही मेरा इंस्टॉलमेंट चालू हो जाता है। ठीक है, फर्स्ट डे से है तो एंट्री होगी, फर्स्ट डे से है तो नहीं होगी। चलिए, एज्यूमिंग फर्स्ट डे नहीं है तो फिर सोच के आंसर दो, नेक्स्ट एंट्री कब होगी। एज्यूमिंग फर्स्ट डे से नहीं है तो नेक्स्ट एंट्री कब होगी, याद करिए, at the end of year होगी। एज्यूमिंग ईयरली है, मंथली है तो एंड ऑफ the month होता है। बोलो at the end of the year क्या होगा, पेमेंट ऑफ लीज रेंटल होगा। At the end of the year, at the end of the year payment of lease rental होगा। तो कैसे करेंगे एंट्री, कैसे करेंगे, हायर परचेस के साथ कंपेयर करो।
ये payment of lease rental word भी नहीं लिखता हूँ, चलो ना। At the end of the year याद करिए हायर परचेस में क्या करते थे। हायर परचेस में पहला असेट परचेस कर लिया, asset to vendor, down payment किया तो वेंडर टू बैंक है, तो अपने केस में डाउन फर्स्ट डे इंस्टॉलमेंट पे किया तो फिर चलते हैं। याद करिए हायर परचेस एंड में क्या करते थे, पता है हम इंटरेस्ट टू वेंडर करते थे, फिर वेंडर टू बैंक इंस्टॉलमेंट देते थे, याद आया हायर परचेस। फिर असेट को डेप्रिशिएट करते थे। At the end of the year interest to vendor, vendor to bank and depreciate. तो इधर भी आपको वही करना है क्योंकि हायर परचेस जैसा ही तो करना है। अभी at the end of the year, at the end of the year क्या करेगा, रिकॉर्ड इंटरेस्ट। इंटरेस्ट का नाम क्या होगा, फाइनेंस चार्जेस। हम जो भी इंस्टॉलमेंट भरेंगे उसमें इंटरेस्ट होगा ना, हम टेनेंट है। रिकॉर्ड इंटरेस्ट मतलब फाइनेंस चार्जेस। बताइए क्या एंट्री करूं, इंटरेस्ट नहीं बोलते हैं यहाँ, बट वर्ड फाइनेंस चार्जेस बोलते हैं इधर, बट एक ही बात है meaning, finance charges to bank. फिर क्या होगा, पे इंस्टॉलमेंट मतलब रेंटल। रेंटल को हम लोग वहां इंस्टॉलमेंट बोलते थे। क्या एंट्री करेंगे, lessor debit to bank. 100% hire purchase की एंट्री है। एंड फॉर इंफॉर्मेशन, जो लोग ने हायर परचेस मेरे से पढ़ा है, there is no difference between hire purchase transaction and normal business transaction. And see depreciation at end, depreciation debit to asset. समझो आपने पहला नाम असेट ऑन लीज लिखा है तो असेट ऑन लीज वर्ड लिख सकता हूँ। अच्छा, फिर ट्रांसफर एंट्री क्या करते हैं याद करिए। ट्रांसफर एंट्री करना है तो किसको प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करना है, इंटरेस्ट एंड डेप्रिसिएशन को पीएनएल में ट्रांसफर करना है। इन शॉर्ट ये एंट्री आपने हायर परचेस में सीखी थी, वही एंट्री अभी सीख रहे हैं आप। सेम एंट्री आपने हायर परचेस में सीखी, वही एंट्री आप अभी सीख रहे हैं। And those who study hire purchase from me, if you recollect कि हायर परचेस की एंट्री है, नॉर्मल बिजनेस असेट परचेस की एंट्री भी एक ही होता है। मेरा हायर परचेस का वीडियो देखना, इंटरेस्टिंग बात सीखी। सो टेक्निकली अभी मैं जो सिखा रहा हूँ उसमें से कुछ नया नहीं है। यदि आपका कोई दोस्त लोग अटेंड नहीं किया लेक्चर, उनको ये वीडियो देखना खास बोलना। ये वीडियो नहीं देखेंगे तो नेक्स्ट वीडियो में आपको कुछ नहीं समझ में आएगा। क्या आपने इतना लिख दिया? ठीक है, इसके नीचे कुछ नोट लिखो।
ये नोट का मीनिंग क्या हम सम करेंगे तब बताएगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट, अपने को डिस्काउंटिंग के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा ना। Rate of interest would be, FM की लैंग्वेज में IRR बोलते हैं ना, इम्प्लिसिट रेट ऑफ रिटर्न, जो रिटर्न इंप्लाइड है, इंटरेस्ट रेट इंप्लाइड है। Remark, in FM financial management में हम इसको IRR बोलते हैं। In FM we call it IRR, वही है ये। Second note, whenever IRR is given, follow given IRR. But if, second note का मीनिंग मैं सम के साथ समझाएगा। But if fair value of asset is lower than present value of MLP lessee, ये नहीं लिखते तो भी चलता, खाली इतना ही लिखते तो चलता है। IRR, इसका मीनिंग पूरा सेकंड नोट का सम के साथ बताएगा। जब फेयर वैल्यू लो हो जाती है उसका मीनिंग क्या होता है। IRR would be recomputed. ये सेकंड नोट का मीनिंग मैं सम में आएगा तब बताएगा कि जब फेयर वैल्यू लो हो जाती है, PV of MLP ज़्यादा होता है, तो उसका मीनिंग क्या है। That I'll explain only when we go for the sum. अब हम इसके सम पर चलते हैं। आप ये नोट्स लिख के रखो, हम सम पर चलते हैं। लेक्चर में बने रहिए इंटरेस्ट के साथ, और हमेशा रिवाइज करना होता है आपको। स्टार्ट करें, क्वेश्चन लिखना स्टार्ट करें। चलिए अब हम क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन 1 आपको लिखना होगा। A limited took Took asset on lease, okay, agreed lease rentals rupees 30,000 per annum for 5 years. मैं असेट रेंट पर लीज पर ले रहा हूँ, 30,000 rupees for next 5 years देगा। यदि आज ही जाके बाजार में खरीदता हूँ ना तो मुझे 1,30,000 में मिल जाती। बस कहाँ है पैसे, ठीक है। IRR 10%, guaranteed residual value, मत guaranteed residual value rupees 5,000, मतलब मैं 30,000 30,000 30,000 5 years के लिए देगा और एंड में 5,000 भी देगा क्योंकि मुझे असेट चाहिए। डेप्रिसिएशन पर ईयर वो डायरेक्टली दे दिया है कि असेट को क्या प्राइस पर डेप्रिशिएट करना है, 22,000। एज्यूम फाइनेंस लीज, ये आपको बोला गया है भाई फाइनेंस लीज है, वरना प्रॉब्लम ही कहाँ बनता है। Assume finance lease, pass journal entries for first year in books of lessee. Pass journal entries for first year in the books of lessee. पता है मैं टेनेंट हूँ, मेरी बुक में पहली जर्नल एंट्री आती है asset account debit to vendor lessor. Amount क्या होगा, अमाउंट क्या होगा, असेट अकाउंट डेबिट। अब मैं आंसर पर चलता हूं। अमाउंट को बोलते हैं value of asset. Asset account debit to vendor में एंट्री करने वाला हूं, asset account debit to lessor में एंट्री करने वाला हूं। बताइए प्राइस बोलो, क्या प्राइस पर? अभी अभी नोट्स पढ़िए, अभी अभी नोट्स पढ़ो।
बोलिए, या तो फेयर वैल्यू ऑफ असेट कितनी है 1,30,000 और present value of MLP lessee कितना एज पर वर्किंग, ये निकालेंगे, which ever is lower. मुझे जो फर्स्ट एंट्री करनी है, asset account debit to vendor lessor, asset account debit to lessor, either 130 जो बाजार में चलता है या तो जो मुझे गिरती है, which ever is less. अब बताओ ये कैसे कैलकुलेट करेंगे? Calculation of present value of MLP lessee, calculation of present value of MLP lessee कैसे के ईयर एंड, फिर लीज पेमेंट, लीज पेमेंट या lease rentals, whatever you call it, year ending 1 2 3 4 5। पता है ना मुझे 30,000 30,000 5 इयर्स के लिए देना है, 30,000 30,000 5 इयर्स के लिए देना है, और फिफ्थ ईयर में मुझे 5,000 का गारंटी भी दिया है मैंने, याद करिए फिफ्थ ईयर में मैंने गारंटी दिया है। Agreed lease rental is 30,000 for 5 years and guaranteed residual value 5,000। बोलो डिस्काउंटिंग फैक्टर IRR क्या है? डिस्काउंटिंग फैक्टर्स IRR क्या है? इनफैक्ट 10% का तो डिस्काउंटिंग है ना, आपको बाहर ही कर देना चाहिए। 909, 826। आप लोग FM में हाईएस्ट मार्क लाए हैं, that means आपको ये सब आता है, या तो फिर आप गलत तरीके से हाईएस्ट लाए होंगे। रिकॉर्डिंग हो रहा है, ज्यादा बोल भी नहीं सकते हैं, ठीक है। कुछ शॉर्टकट था, हाँ, ऐसा लंबा थोड़ी करते हैं।
जब कैश फ्लो मेरा सेम होता है ना, तो हम कैलकुलेटर से क्या करते हैं पता है ना आपको, 1/1.10 equal to equal to equal to 5 बार दबा के हम जीटी बटन दबाते हैं। जब जीटी बटन दबाते हैं तो ये आ जाता है। चेक करिए जरा, ये आया क्या? अब कैलकुलेटर लो, आपको सबको डिस्काउंटिंग तो आता ही है। Discounting factor 1/1.10 equal to equal to equal to 5 बार आपने equal to equal to equal to दबाया तो 0.909826751683621, फिर जीटी बटन दबाया तो 3.789 है। आपको इतना लंबा लंबा नहीं करना होता है CA के एग्जाम में, और कोई काम नहीं है क्या अपने को। चलिए मल्टीप्लाई करके प्रेजेंट वैल्यू ये सब मल्टीप्लाई, सो 30,000 into 3.789 113670 होता है। 30,000 into this 113670 and 5,000 multiply by 621 वो होता है 3105 एंड फाइनल आंसर आ गया 116770। ये ऐसा करने से आपको समझना सिंपल है, या तो आप डायरेक्टली भी ऐसा ही लिख सकते थे कि PV of MLP straight way 30,000 into 0.3789 directly plus, ये क्या है पता है ना, 0.3 पॉइंट नहीं है ये, इसको क्या बोलते हैं, क्यूमुलेटिव डिस्काउंटिंग फैक्टर, और 5000 इंटू 0.621 ये क्या है, फिफ्थ ईयर डिस्काउंटिंग। आपको ऐसा टेबल नहीं बनाना है तो आप डायरेक्टली सीधा ये रेड कलर वाली लाइन लिख सकते हैं, अलाउड है, लेकिन टेबल बनाने से समझना इजी है ना, इसके लिए मैं ऐसा कर रहा हूँ। बट हमारी समरी ये है कि 116770 116770 116770 मैंने 3 डेसिमल लिया है। कितने लोग को ये समझ में आया कैलकुलेशन, वो बाय वर्ड लिखो, पता तो चले कि आपका एफएम का मार्क जेन्युइन था कि बोगस था। जितने लोगों को ये समझ में आया वो लोग वाई वर्ड लिखो। 30 लोगों ने लिखा है, मतलब आपका एफएम का मार्क सही जेन्युइन था क्या? जेन्युइन वर्ड लिखो तो जरा पता तो चले एफएम कितना जानते हैं। हाँ, 30 लोगों ने जेन्युइन वर्ड नहीं, एक ही जन ने जेन्युइन वर्ड लिखा है। 2 3 4 5 6 लोगों ने जेन्युइन वर्ड लिखा है, 6 लोगों ने, बाकी का मैं समझ गया। चलिए आगे चले, ठीक है। अब मुझे फर्स्ट ईयर की जनरल एंट्री करना है। पता है हम लोग हायर परचेस में टेबल बनाते थे, तो यहाँ भी मैं टेबल बना सकता हूँ, लाइक हायर परचेस टाइप का ही टेबल बना लेते हैं ना, एग्जैक्टली लाइक हायर परचेस जैसा हम टेबल बना लेते हैं। जो हमको 30,000 में से पता है ना इंटरेस्ट कितना है, प्रिंसिपल कितना है, वो हमको अलग कर सकते हैं। याद आया? लाइक हायर परचेस टेबल बनाते हैं। हायर परचेस की बात कर रहा हूँ। डेट था, ओपनिंग प्राइस होता है, याद करिए। बाद में इंस्टॉलमेंट, इंस्टॉलमेंट को हम लोग क्या करेंगे, पेमेंट्स बोले, रेंटल्स बोलो, पेमेंट बोलो, एमएलपी बोलो, जो बोलना है बोलो। फाइनेंस चार्जेस माने इंटरेस्ट, यही रेंटल्स का इंस्टॉलमेंट का दो टुकड़ा करना है, प्रिंसिपल कितना, फाइनेंस चार्जेस कितना है। ये एक्चुअली टेबल कब काम का है, फर्स्ट ईयर की एक साल की एंट्री में काम का नहीं है, लेकिन हम बना के रखते हैं ना, सिखाना है ना मुझे तो टॉपिक। सपोज हमको 4-5 इयर्स की एंट्री करना है तो ये टेबल काम का है। खाली फर्स्ट ईयर तो हम ओरली भी कर सकते हैं। 1 ईयर की एंट्री करनी है तो मुझे शायद टेबल का काम नहीं है, बट मोर देन 1 ईयर की एंट्री करनी है, या क्वेश्चन बोलेगा कि find out yearly finance charges, क्या क्वेश्चन बोल सकता है, find out yearly interest, interest को फाइनेंस चार्जेस बोलते हैं, तो फिर मुझे टेबल लगेगा टेबल, वरना नहीं लगता। ये टेबल वही है जो हम लोग ने अपने बचपन के दिन लास्ट ईयर सीखे थे। ईयर एट एंड, क्योंकि बिगिनिंग एक मिनट, एट एंड बाद में करते हैं। पहला तो Y0 मतलब स्टार्ट, Y0 मतलब एट स्टार्ट वर्ड लिखते हैं ना, कैश प्राइस तो कितना था 116,770 ना, आपने इधर लिखा क्या 116770, EV of MLP 116770, so whichever is lower, hence value of asset कितनी आ जाएगी, hence value of asset whichever is lower लेना है ना अपने को तो, ठीक है। सो 116770 का हमको टेबल बनाना है, 116770 का टेबल बनाना है, 116770 एट स्टार्ट है, स्टार्टिंग में नो डाउन पेमेंट पता है ना, end of first year, end of second year, इसको इंस्टॉलमेंट बोलते थे, end of third year, end of fourth year, end of fifth year बता सकते हैं आप, end of fifth year 30 + 5 था, याद है, end of fifth year, फिर end Y1, end Y2, end of Y3, end of year 4, end of year 5। अब टेबल बना दो, हायर परचेस वाला टेबल याद करिए, हायर परचेस वाला टेबल याद करिए। I don't know whether आपको ये टेबल याद है या नहीं है, आपको ये टेबल याद है या नहीं है। फिर फर्स्ट ईयर में 10% याद आया, 10% इंटरेस्ट है, 30 में से 11,000 तो इंटरेस्ट है, बचेगा 18,323। फिर इसमें से 18,323 प्रिंसिपल माइनस कर दो, रिकलेक्ट। क्या आपको कुछ याद आया है? एनीवे ये टेबल आप कर लेना बाद में। जर्नल एंट्री तो सिंपल है, एक मिनट, असेट डेबिट हो गया ना, फर्स्ट ईयर की तो एंट्री सिंपल है, असेट अकाउंट डेबिट 116770। बाद में हायर परचेस वाली एंट्री ऊपर से देख के अपन कर सकते हैं, उसमें कोई टेंशन नहीं है, वो तो एकदम ईजी है। मैं क्या करेगा, अपना लेक्चर खत्म हो जाएगा तो भी 2-3 मिनट ज़्यादा टाइम लगेगा, तो एटलीस्ट वीडियो में पूरा कर देगा ताकि रिकॉर्डिंग मेरा हो जाए। आप 11:36 को एग्जिट कर सकते हैं, लेकिन I may continue for 2-4 minutes more so that my video gets over. चलिए, सो 116 में से 18,000 माइनस कर दो, 98,447। नेक्स्ट ईयर 10% बताओ, 9845। 30 में से 9845 गया, 20,000। 98 में से 20 माइनस कर दो, 98 में से 20,000 माइनस कर दो, 78,292। 10% 7829। 30 में से 7829 चला गया, 78 में से 22 माइनस कर दो, 78 में से 22 चला गया, 56,121। 10% 5612। 30 में से 56 माइनस कर दो, 24,388। 56 में से 24 माइनस कर दो। चलिए, 31,733। पता है लास्ट ईयर में हम 10% नहीं लगाते हैं, लास्ट ईयर में डायरेक्ट करते हैं कि मुझे 31,733 देना है, मगर मैं चेक 35 का दे रहा हूँ, तो जो भी बचेगा बैलेंसिंग फिगर उसको ही हम इंटरेस्ट ले लेते हैं। याद आया? लास्ट ईयर में हम डायरेक्टली ना कैलकुलेट करते हैं ताकि राउंडिंग ऑफ एडजस्ट हो जाता है कि मुझे 31 पे करना है, मैं 35 दे रहा हूँ, तो डिफरेंस ऑटोमेटिकली इंटरेस्ट हो गया। सो टेक्निकली ये बैलेंसिंग फिगर हो जाता है। याद करिए। अब मुझे फर्स्ट ईयर की जर्नल करनी है, इनफैक्ट खाली फर्स्ट ईयर की जर्नल करनी है तो टेबल का भी काम नहीं है। ओनली फर्स्ट ईयर की जर्नल करनी है तो टेबल का भी काम नहीं था, ओरली भी कर सकते थे। ये टेबल कब काम आता है? जब क्वेश्चन बोलता है find out yearly finance charges, कि जो मैं 30,000 का जो इंस्टॉलमेंट पे कर रहा हूँ इनडायरेक्टली उसमें से 11,677,98457829 इंटरेस्ट है, फाइनेंस चार्जेस है, और बाकी का टूवर्ड्स असेट है, ऐसा मीनिंग बनता है। जर्नल एंट्री करना स्टार्ट करते हैं हम लोग। चलिए, journal entries first year, journal entries first year, books of lessee. Okay, ये हमको पूछा गया है। First day when asset taken on lease, asset on lease debit to lessor, amount हमने डिसाइड किया था 116,770, being asset taken on lease. Second, at end, अपने को इंटरेस्ट रिकॉर्ड करना है ना, फाइनेंस चार्जेस टू इंटरेस्ट मतलब टू लेसर, मतलब इंटरेस्ट टू लेसर, याद करिए 11677, क्योंकि ये तो ओनली प्रिंसिपल है, बीइंग फाइनेंस चार्जेस रिकॉर्डेड।
फिर हम पे करेंगे। पे करने की एंट्री बताओ, इंटरेस्ट टू वेंडर याद करिए, वेंडर टू बैंक याद करिए, interest to vendor, vendor to bank being payment made. बाद में डेप्रिसिएशन की एंट्री कर देते हैं, depreciation account debit to asset, to asset on lease. हमने असेट को असेट ऑन लीज ही बोला है। डेप्रिसिएशन का फिगर तो डायरेक्टली बोल दिया था 22,000। Being depreciation recorded, being depreciation provided, and lastly एक ट्रांसफर एंट्री था, PNL debit to finance charges being amount transferred, being amount transferred, being amount transferred. तो ये था तुम्हारा टॉपिक। नेक्स्ट वीडियो देखने के पहले पूरा वीडियो रिवाइज करना। जो CA करते हैं उनको ये टॉपिक समझता नहीं है, एकदम इजी टॉपिक है। आप जरूर से ये वीडियो देखो एक बार and you will enjoy the topic. बहुत सिंपल टॉपिक है, इसके और प्रैक्टिस करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं कुछ रिपीट नहीं करेगा, हम सीधा स्टार्ट करेंगे।